तो फ्रेंड, आज मैं एक ऐसी चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो आप एक बार बना लीजिएगा ना तो आपके मतलब जो भी आस पास खाएँगे, जो भी जिसको भी आप खिलाइएगा ना, वो आपके पीछे पड़ जाएँगे, जैसे कि मेरे पीछे लोग पड़े हुए हैं इस चटनी के। बहुत टेस्टी बन करके तैयार होती है फ्रेंड, बहुत अच्छा बनता है। मैंने एक बार बना करके जिस चीज़ को टेस्ट करा दिया ना, वो दोबारा से फिर बनवा करके मंगवा रहे हैं। तो ये Office के लिए, ये Office इन मेरे हस्बैंड के मैनेजर बोले थे तो उन्हीं के लिए मैं बना रही थी। बोल रहे थे कि मेरे लिए अलग से एक बॉक्स बनवा देना, तो मैं उन्हीं के लिए बना रही हूँ। उनको काफ़ी अच्छा लगा था। तो मैं क्या करती हूँ ना, जो चटनी बनाती हूँ उसमें ना कच्चा आम डालती हूँ। तो मैं एक यहाँ पर कच्चा आम को छील करके यहाँ पर थोड़ा सा ग्रेट कर ली हूँ। एक छोटा टुकड़ा मैं अदरक ले ली थी जिसे मैं कटिंग कर ली हूँ। और ये ग्रीन चिली है फ्रेंड, हरी वाली मिर्ची जो तीखी होती है ना, वही तीखी वाली मैं मिर्ची डाल रही हूँ। ऐसे तो हम लोग उतना स्पाइसी खाना नहीं खाते हैं, बट चटनी वगैरह बनाते हैं तो चटनी मुझे तीखा वाला ही अच्छा लगता है। तो मैं तीखा चटनी के लिए तीखा ही मिर्च लिया हूँ। और यहाँ पर मैं ली हूँ धनिया। तो एक बंच मैंने धनिया ली थी जिसमें से धो ली थी, आधा बंच मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ, तो आधा बंच है धनिया। इसको मैं थोड़ा मोटा मोटा कट कर ली हूँ पीसने में आसान हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं क्या करूँगी, आप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड, पहले मैं मिर्च और अदरक डाली हूँ और ये जो धनिया मोटा कट करके रखी थी ना उसको डाल दी हूँ। और उतना ही मैं आज पुदीना ली हूँ, दोनों मैं बराबर ही ली हूँ धनिया और पुदीना। काफ़ी टेस्टी लगता है, एकदम दानेदार से बनता है चटनी। तो अब हमें क्या करना है, इसमें हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है। तो नमक जो भी आप खाते हैं यूज करते हैं वो डाल दीजिएगा, तो पूरा नहीं डालिएगा, थोड़ा सा मिक्स करके डालिएगा। इसमें काला नमक और ये वाइट नमक जो भी आप खाते हैं, मैं यहाँ पर रॉक सॉल्ट डाली हूँ और ये काला नमक जरूर डालिएगा, इससे ना डबल टेस्ट बढ़ जाती है इस चटनी में। इस चटनी में क्या कोई सा भी आप चाट का चटनी बनाइए ना, उसमें काला नमक डालिए, बहुत टेस्टी बनता है। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कीजिएगा और लोगों में शेयर कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनता है। और आप लोग एक बार बना करके ज़रूर देखिएगा। इधर हमारे इधर तो आम मतलब पूरे साल मिलता है, तो मैं बना रही हूँ आम डाल करके। अब हमें क्या करना है, एक बार इसको मिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पर पानी डाली हूँ, जो रिकॉर्ड नहीं हुआ तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिएगा, बिना पानी डाले नहीं पिसाएगा, तो थोड़ा सा पानी डालने पड़ेगा आपको। तो पानी डाल करके मैं इसको एक बार फिर से मैं चला ली। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छी तरह से पिसा गया, एकदम दानेदार से पिसाया फ्रेंड, देख सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जो आम ग्रेट करके रखे थे ना मैंगो, उसको मैं डाल दे रही हूँ। तो इसको हमें डाल देना है। आप एक बार पीस लीजिएगा धनिया पुदीना, उसके बाद ही आम डालिएगा। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल रहे हैं अजवाइन, थोड़ा सा कलौंजी डाल रही हूँ। अब क्या करेंगे, इसमें डाल दे रहे हैं चिली फ्लेक्स, जिसे आप लोग बोलते हैं, हम लोग तो इसे घर का कुटा हुआ मिर्च, पहले बहुत हमारे घर में इसी तरह से मिर्च कूटा जाता था, तो वही मिर्च कुटा हुआ है उसको डाल देते हैं। इससे क्या होता है और अच्छा इसका टेस्ट आ जाता है। यहाँ पर देखिए किस तरह से आपको कलर दिख रहा होगा, इसमें कोई कलर वगैरह मिक्स नहीं किया हुआ है फ्रेंड, बिल्कुल ओरिजिनल कलर जो भी दिख रहा है वो दिख रहा है। अब पीसने के बाद मैं क्या करती हूँ, एक चम्मच ऊपर से डाल देती हूँ मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल डाल दीजिए, बहुत टेस्टी बनता है। ये हमारे घर में ना सिलौटा पर पीसा जाता था चटनी, काफ़ी अच्छा बनता था। तो एक चम्मच जरूर हम लोग यहाँ पर सरसों तेल डालते हैं, इससे और टेस्ट बढ़ जाता है।
अब हम इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखने में ही पता चल रहा होगा फ्रेंड कितना ये दानेदार से एकदम चटनी बना है। इसके साथ कचौड़ी, समोसा, पकौड़ा कुछ भी खाइए, बहुत टेस्टी बनता है। तो ये मैं चटनी वेस्ट नहीं करने वाली, थोड़ा सा पानी जो लगा हुआ था ना मिक्सी जार में उसमें डाल करके ना, इसका ऊपर ढक्कन वगैरह में लगा हुआ था वो भी मैं इसी में डाल दी हूँ। और ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है फ्रेंड। मैं तो इसे चावल के साथ भी सान कर खाती हूँ, काफ़ी अच्छा लगता है। सिंपल दाल चावल के साथ चटनी आप बना लीजिए, चटनी चावल खाइए, आलू का पराठा बना लीजिए, किसी पराठा के साथ खाइए। तो आज मैं यहाँ पर कचौड़ी के साथ खाने वाली हूँ। तो कचौड़ी को मैं एयर फ्राई में आज बनाई हूँ, एयर फ्राई करी हूँ, तो मैं कचौड़ी के साथ खाने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर जरूर।